अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बनाएंगे कच्चे आलू और चिकन कीमे के कबाब। एकदम ही झटपट से बन जाते हैं और माशाल्लाह खाने में बहुत ही लाजवाब लगते हैं। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करके बना के देखिएगा। चलिए फिर बिस्मिल्लाह करके स्टार्ट कर लेते हैं रेसिपी। सबसे पहले देखिए मैंने तीन आलू का इस्तेमाल करी हूँ। अभी हम इसके छिलटे निकाल के ले लेंगे। जब इसके छिलटे निकल जाएंगे तब हम इसे मीडियम साइज़ की घिसनी से इसे घिस के ले लेंगे। मोटी साइज़ की घिसनी हमें इस्तेमाल नहीं करना है। अभी हम इसे तीन से चार पानी में अच्छे से धो के ले लेंगे। ये देखिए मैंने इसे तीन से चार पानी में अच्छे से धो के ले ली हूँ। अभी हम इसे हाथ की मदद से इसका पूरा पानी निचोड़ के ले लेंगे। बिल्कुल भी हमें इसमें पानी नहीं रखना है। ये देखिए इस तरह से हम इसे अच्छे से निचोड़ के ले लेंगे। ये देखिए मैंने अच्छे से इसे निचोड़ के ले ली हूँ, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं रखी हूँ। अभी हम इसमें चिकन कीमा डाल देंगे। मैंने इसमें साढ़े तीन सौ ग्राम चिकन कीमे का इस्तेमाल करी हूँ। इसे भी मैंने अच्छे से धो के इसका पूरा पानी निकाल ली हूँ, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है। अभी हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच डाल देंगे हम लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर जो है आप आपके टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। आधे चम्मच से भी कम हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला पाउडर यानी वन टीस्पून। एक चम्मच डाल देंगे हम ज़ीरा पाउडर। अक्खे खड़े देने ले लिए मैंने डेढ़ डेढ़ चम्मच, इसे भी मैंने कूट के ले ली हूँ। आधा चम्मच हम ले लेंगे चाट मसाला पाउडर। नमक डाल देंगे हम, नमक जो है आप आपके टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा। मैंने तीन से चार हरी मिर्च को कूट के ले ली हूँ खलबत्ते में। अगर आप चाहे तो इसे बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं हरी मिर्च को। अभी हम इसमें एक अंडे का इस्तेमाल कर लेंगे। अभी हम इसमें डाल देंगे ढेर सारा हरा धनिया। नॉर्मली डाल देंगे हम पुदीना। पुदीने का इस्तेमाल हमें ज़्यादा नहीं करना है, नॉर्मली डाल देना है। अभी हम इसे अच्छे से मिला के ले लेंगे। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करके बना के देखिएगा। माशाल्लाह खाने में तो बहुत ही बढ़िया लगते हैं और ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। हम हमेशा ही चिकन कीमे का कबाब हमेशा बनाते हैं, आलू के साथ में बना के देखिएगा, कुछ अलग ही टेस्ट हो जाता है और इसका जो टेस्ट है और भी बढ़ जाता है। ये देखिए इस तरह से जब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे तब हम इसे दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। अभी देखिए इसे दस मिनट मैंने रेस्ट के लिए रख दी थी। अभी हम इसे कबाब का शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसे छोटे बड़े जिस साइज़ के आपको शेप देना है उस साइज़ के आप दे सकते हैं आपके हिसाब से। मैंने इतने साइज़ के बना ली थी। ये देखिए इस तरह से हम इसे बना के ले लेंगे, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। ये देखिए इस तरह से हम एक एक करके इसी तरह से बना के ले लेंगे। ये देखिए कितना आसानी से बन गए हैं।
ये देखिए ये देखिए एक एक करके अभी हम इसी तरह से पूरे बना के ले लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह ये पूरे बन चुके हैं कबाब हमारे। अभी हम इसे तेल में फ्राई करके ले लेंगे। अभी मैंने पैन ले ली हूँ, पैन में हम डाल देंगे तेल। तेल में डाल देंगे हम एक एक करके जो हमने अभी कबाब बनाए हैं वो वाले एक एक करके इसमें छोड़ देंगे। अभी हम इसे तीन तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से एक साइड में पकने के लिए छोड़ देंगे। हमें स्लो गैस पे से पकाना है, बिल्कुल भी फास्ट गैस पे से आप पकाइएगा नहीं, क्योंकि इसमें कच्चे आलू डाले हैं हमने, क्योंकि ये आलू जो है छूटने लग जाते हैं तेल में से, इसलिए आपको इसे स्लो गैस पे से जब आप पका लोगे तो ये बिल्कुल भी छूटेगी नहीं तेल में से। ये देखिए इस तरह से हम इसे पलटी करके ले लेंगे। तीन तीन चार चार मिनट के लिए आप इसे अल्टी पल्टी करके इसे तेल में फ्राई करके ले लीजिएगा। जब माशाल्लाह जब देखिए इस तरह का कलर आ जाएगा तब हम इसे निकाल लेंगे। देखिए ये देखिए बन चुके हैं। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करके बना के देखिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और एक बार ये ज़रूर ट्राई करके बना के देखिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले रेसिपी के साथ में। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।